हाँ जी, जय हिंद एवरीवन, मैं सुमित कुमार एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पे। और भाई साहब, ये जो टॉपिक है बहुत डिमांड में रहा है। बच्चे बोलते हैं कि सर Modern History बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि रेगुलर जो अपना कोर्स चलता है ना उसके पार्ट नहीं होते, कुछ मिसलेनियस पॉइंट होते हैं और पेपर में अक्सर आते हैं। तो मैंने सोचा कि ऐसे जो टॉपिक्स है ना, ऐसे छोटी छोटी वीडियोस बना दूंगा, चार पांच वीडियोस आपके, ताकि पूरा Modern History अच्छे से कवर हो जाए। आप चाहे एग्जामिनर कहीं से कुछ भी पूछेगा आपको पता होगा। ऐसा ही एक टॉपिक है, that is revolutionary nationalism outside India. भाई पूरी फ्रीडम स्ट्रगल हम पढ़ते हैं, फ्रीडम स्ट्रगल में हम पढ़ते ही रहते हैं कि भाई पूरी इंडिया में क्या हो रहा था, महात्मा गांधी जी क्या कर रहे थे, भगत सिंह जी क्या कर रहे थे, ये सब पढ़ते रहते हैं। लेकिन भाई इंडिया के बाहर भी लोग काम कर रहे थे जो इंपॉर्टेंट है, तभी तो पूछता है यूपीएससी, राइट। तो आज हम इसको स्टार्ट करते हैं। ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं रहने वाली है, छोटी वीडियो रहेगी और याद करने की चीज़ें ज़्यादा हैं। बहुत ही बेहतरीन तरीके से मैंने पीपीटीज वगैरह डिज़ाइन करी ताकि आपको याद रह जाए। और भाई इसके अलावा हम एक लाख के धीरे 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 नज़दीक पहुंच रहे हैं। ग्रोथ थोड़ी सी स्लो हो गई है। मेरा टारगेट था कि पेपर से पहले हो जाए, लेकिन चलो जो भी है आप लोग सपोर्ट करते रहो, मैं अपना बेस्ट दे रहा हूं, आपके सपोर्ट से जरूर टारगेट को जल्दी अचीव करेंगे। तो हाँ भाई, तो स्टार्ट करते हैं रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज अब्रोड। वैसे अगर मुझसे पूछो कि सर सबसे ज्यादा कहां पर होगी एक्टिविटीज, तो लॉजिक लगाऊंगा ब्रिटेन में होगी, है ना। ब्रिटेन ही तो है जहां की वजह से हम सब झेल रहे थे, तो सबसे ज्यादा रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज वहीं पे होना बनती है भाई। यहाँ से वो सारा सिस्टम भी तो वहीं से गवर्न होता था। जैसे मान लो पढ़ाई करनी है किसी को, तो वो भी तो ब्रिटेन जाता था पढ़ाई करने, वहां पे जाकर वो अपने देशभक्ति की भावना जग रही है तो भाई वो एक्टिविटीज कर रहे हैं, कुछ नई नई ऑर्गेनाइजेशंस बना रहे हैं, राइट। तो सबसे स्टार्ट करते हैं India House, very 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 important. India House in London, India House was established by, इसमें क्या है ना आपको जो याद रखने हैं वो नाम और ऑर्गेनाइजेशन याद रखनी है कि कौन सी चीज किसने स्टेब्लिश करी। तो इंडिया हाउस स्टेब्लिश करा था Shyamji Krishna Varma, very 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 important. अब इसी इंडिया हाउस में मदन लाल ढींगरा, सावरकर जी, टीएसएस राजन, ये सब इकट्ठे हुए थे। फिर इन लोगों ने अलग अलग और भी ऑर्गेनाइजेशन बनाई है। लाला हरदयाल जी ने बनाई थी गदर पार्टी। पता नहीं कितनी बार पेपर में पूछा जा चुका है कि गदर पार्टी किसने बनाई और कहां बनाई। कहां बनाई है बच्चे? यूएसए में बनाई थी। रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज आउटसाइड इंडिया इन्होंने करी यूएसए में। पर आगे आगे बताऊंगा मैं। इंडिया हाउस मैंने जैसे बताया ब्रिटेन और उसके साथ साथ अमेरिका, ये दो मेजर सेंटर्स थे सारे रिवोल्यूशनरीज के लिए जो इंडिया के बाहर थे। ये मैंने बताया लंदन में सारा श्यामजी कृष्ण वर्मा जी, वीडी सावरकर, लाला हरदयाल, ये लोग थे। 1905 में श्यामजी कृष्ण वर्मा जी ने होम रूल सोसाइटी, ये अपनी वो वाली होम रूल नहीं थी, उससे अलग थी होम रूल सोसाइटी, जिसको बाद में इंडिया हाउस के नाम से जाने जाने लगा। यही वाला इंडिया हाउस जो बताओ, इसका पहले नाम होम रूल सोसाइटी था। बाई बाई चांस पेपर में मैच द कॉलम में होम रूल सोसाइटी आ जाए तो आपको समझ जाना है वो नहीं। इस इसके अलावा श्याम जी ने एक the Indian Socialist, the Indian Socialist नाम का जर्नल भी मतलब इन्होंने करा था, the an organ of freedom and of politics, social and religious reform ना। मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि इनके बारे में बहुत डिटेल में पढ़ना आपको, बस बेसिक बेसिक चीजें। बेटर रहेगा अगर आप नोट्स खुद लिख लेते हो ना, तो ये पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, वहां से आप चीजों को नोट डाउन कर सकते हो। मदन लाल ढींगरा ने कर्जन वाइली को मारा। पेपर में सीडीएस में आया प्रश्न है कि इनमें से किसने असैसिनेट करा था कर्जन वाइले को। कर्जन वाइले जो कि असिस्टेंट थे secretary of state for India के, ठीक है, उनका इन्होंने असैसिनेट करा 1909 में मदन लाल ढींगरा। अब इसके बाद इंडिया हाउस पे अटैक बोला गया, ऑब्वियस सी बात है जो सावरकर थे उनको इंडिया भेज दिया गया, उसके बाद इनका, इनका इंडिया में आपको रोल पता ही है, ठीक है। लाला हरदयाल जी थे वो यूएस चले गए, श्याम जी पेरिस में शिफ्ट हो गए, ठीक है। अब जहां जाएंगे वहां आपको पता ही है, गदर पार्टी की स्थापना सैन फ्रांसिस्को यूएस में, ऑब्वियसली लाला हरदयाल वहां गए, कुछ तो करेंगे ना। लाला हरदयाल, रामचंद्र भगवान सिंह, करतार सिंह साबरा, बरकतुल्ला एंड भाई परमानंद, ये नाम आपको मतलब मैं ये नहीं कर रहा रटो, बस एक बार देख लो कि गदर मूवमेंट से ये लोग मतलब इन्वॉल्व है, मतलब ये लोग लिंक्ड है बस, बिकॉज मैच द कॉलम में आएगा क्वेश्चन इसका, ठीक है। तो चलो जी बेहतरीन हो गया, एकदम ओपी हो गया मामला, ठीक है। सोहन सिंह इस गदर उसके पार्टी के सोहन सिंह भाकना पहले प्रेसिडेंट बने, पहले प्रेसिडेंट बने। इसके अलावा स्वदेश सेवक होम भी इन्होंने वहां पे स्टैब्लिश करा, यूनाइटेड इंडिया हाउस भी इन्होंने स्टैब्लिश करा, ठीक है। एक जर्नल भी स्टैब्लिश करी, स्टार्ट करी, जिसका नाम था गदर। इसमें बेसिकली ये बता रहे थे जो ब्रिटिशर्स कितना एक्सप्लोइट कर रहे हैं इंडियन को, इस चीज को ये यूएसए में बता रहे हैं, ठीक है। चलो सीन है उस समय का। वर्ल्ड वॉर वन के दौरान लाला हरदयाल जी जो हैं वो गए बर्लिन में, ठीक है, बिकॉज यूएस से अब वर्ल्ड वॉर वन में आपको पता है किसके साथ चला गया था, तो ये जर्मनी पहुंचे बिकॉज इनको इनका काम तो अगेंस्ट ब्रिटेन जाना था, तो जो उनके अगेंस्ट जा रहा है उनके साथ जाएगा, ठीक है। उन्होंने एक इंटरनेशनल रिबेलियन भी स्टार्ट करा जर्मन्स के साथ मिलके। रास बिहारी बोस जो कि जापान में थे, आपको पता होगा आईएनए से इनका लिंक है, ठीक है, तो वहां भी उन्होंने कोशिश करी उनके सपोर्ट से कुछ हो जाए, तो कुछ हुआ नहीं। उन्होंने अनुशीलन समिति से भी हेल्प मांगी, ज़्यादा कुछ कर नहीं पाए, अल्टीमेटली नहीं हो पाया। उनके सारे प्लान्स के बारे में पता लग गया यूएस एंड यूके को, तो ज़्यादा कुछ हो नहीं पाया, ठीक है। कोमागाटू कोमागाटा मारू इंसिडेंट 1914 में बहुत फेमस है बच्चे, कोमागाटा मारू इंसिडेंट क्या था? कोमागाटा एक शिप का नाम था, जापानीज शिप थी ये, ठीक है। 370 पैसेंजर ये जो उसमें मेजरली सिक्स थे, सिंगापुर से लेके कनाडा जा रही थी, कनाडा जा रही थी, ठीक है। अब इससे ना मतलब बहुत ज़बरदस्त सिचुएशन क्रिएट हो गई थी कि अब क्या था कि पंजाब रीजन में ना वर्ल्ड वॉर वन के चलते ब्रिटिश जो मतलब आर्मी थी वो कम थी, तो मतलब बेसिकली कब्जा टाइप में करना चाह रहे थे, ठीक है। तो अब क्या था कि वहां से निकल के मतलब कनाडा में जाना चाह रहे थे, कनाडा में इस शिप को एंटर नहीं करने दिया गया, ठीक है। They were turned back by Canadian authority, ठीक है। अब ये इधर उधर घूमते रहे, देख लो ये ये इवेंट वहीं का है, घूमते रहे। ये मतलब बोला जाता है कि जानबूझ के कनाडा में नहीं घुसने दिया बिकॉज वहां पे ब्रिटेन का इन्फ्लुएंस था, ठीक है। अच्छा ओके, फाइनली कलकत्ता में ये शिप आई, लेकिन लोगों ने शिप से उतरने को मना कर दिया कि नहीं जाएंगे हम, शिप में रहना है हमें, तो वहां जाना है। वो इन पे ऊपर ओपन फायर करा गया और 22 लोग यहाँ पे एक्सपायर कर गए। इसलिए ये मतलब इवेंट इतना बड़ा बन गया, वरना तो बाहर ही बाहर कुछ चीजें हो रही कहाँ पता लगती। ये अब पूरा सिस्टम हुआ, ठीक है। अब जो मतलब जो ये लीडर्स थे ना, जो गदर लीडर्स थे, इन्होंने बोला कि अब तो हम मतलब तशरीफ लाएंगे अंग्रेजन की, इसीलिए ये लोग फेमस है वर्ल्ड वॉर वन में कॉन्स्पिरेसी रचने के लिए अगेंस्ट अंग्रेजन। ये भी पेपर का आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। ओके चलो ये सब चीजें हुई। पंजाब में थोड़ी सिचुएशन अजीब सी होगी। बर्लिन कमेटी ये इस्टेब्लिश करी गई बच्चों 1915 में बाय जर्मन जर्मन गवर्नमेंट। इसके अलावा जिन लोगों ने यहाँ पे पार्टिसिपेट करा, अपने भूपेंद्र नाथ दत्ता, लाला हरदयाल, ठीक है, और ठीक है मतलब हिंदू जर्मन, मतलब इसमें बस इतना ही है, बंदों के नाम ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बर्लिन कमेटी के, ठीक है, इससे ज़्यादा तो मेरे हिसाब से कुछ नहीं है। सिंगापुर में क्या हो रहा था भाई, सिंगापुर ऑब्वियसली एक म्यूटिनी की जगह बन चुका था, ठीक है। यहाँ पे Punjab Muslim fifth light infantry and thirty six Sikh battalion under Jamadar Chishti Khan, Jamadar Abdul Ghani and Subedar Daud Khan, ये मतलब स्टार्ट कर दी थी। बाद में इसको मतलब सक्सेसफुल हो नहीं पाई है, ठीक है। चलो इसी बीच में कुछ मिसलेनियस पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, this is very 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 important. World war one के दौरान राजा महेंद्र प्रताप जी ने पहली provincial government of India establish करी काबुल अफगानिस्तान 1915 में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, पेपर में बहुत बार पूछा जा चुका है। भिकाजी कामा, जिनको मदर ऑफ इंडियन रिवोल्यूशन बोला जाता है, इन्होंने भाई साहब जर्मनी में और अमेरिका में अलग अलग जगह पे इन्होंने रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ को लीड करा। दैट इज़ वाई इनको मदर ऑफ इंडियन रिवोल्यूशन बोला जाता है। उन्होंने भारत का पहला national flag international socialist Congress का फैलाया जर्मनी में, ठीक है। ये दादा भाई नौरोजी की प्राइवेट सेक्रेटरी भी थी, ठीक है। अच्छा, ब्रिटिशर अब अलग अलग एक्ट निकालते रहते थे जिसके तहत वो इन सारी रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ को दबा सके। ये सारा जो है वर्ल्ड वॉर वन से पहले था जो भी था। वर्ल्ड वॉर वन के बाद चीज़ें थोड़ी सी शांत होगी। रीज़न इज, एक तो ब्रिटेन जीत गया तो जर्मनी जर्मनी की तशरीफ वैसे ही लगी। दूसरा इस यहाँ पे गांधी जी आ चुके थे। अब जो गांधी जी आए थे, गांधी जी थे आ, मतलब अहिंसावादी, राइट, कि ये रिवोल्यूशन ये सब चीज़ें, और लोग उनसे बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे, लोग उनके बहुत ज़्यादा सपोर्ट में थे। तो लोग अब ऐसी एक्टिविटीज़ से दूर हो गए थे। फिर बाद में आके ये चीज़ें स्टार्ट करी गई जब सेकंड फेज आया, इसमें भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद जी ने जब रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज दोबारा आई। ठीक है जी, ओके, ये सारी बातें थी, मेरे हिसाब से तो हो गया है मामला। ठीक है, तो यार ये ये वाले कॉन्सेप्ट थे, इसमें ये पीडीएफ मैं आपको शेयर कर दूंगा। मेन चीज़ है आप इन ऑर्गेनाइजेशन के नाम याद रखो, कौन से बंदे उससे लिंक थे आपको ये याद रखना है। मतलब मेरे हिसाब से नहीं लगता जो मैंने अभी तक एनालाइज करा है कि इससे बाहर कुछ पेपर में अभी तक पूछा है एनडीए सीडीएस में। ठीक है, तो चीज़ें हो जानी चाहिए। उम्मीद करता हूँ मेरे एफर्ट्स आपको पसंद आ रहे हैं। इस टाइप के और छोटे छोटे टॉपिक्स और लेकर आऊँगा जो कि मिसलेनियस टॉपिक्स आप कह सकते हो। और बस मज़े मारते रहो ज़िंदगी के, और क्या ही चाहिए। ठीक है, चलो फिर मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट टॉपिक में। सब्सक्राइब ना करो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को शेयर जरूर कर देना। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।